हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे एक ऐसे शानदार स्टॉक के बारे में जो दोस्तों सिर्फ यहाँ पर अस्सी रुपए के करीब ट्रेड कर रहा है और इसके अंदर खुद एलआईसी ने इंडिया के अंदर सबसे बड़ा अगर कोई निवेशक है दोस्तों, जैसे हम सभी जानते हैं कि मार्केट में म्यूचुअल फंड निवेश करते हैं, वैसे ही दोस्तों इंश्योरेंस कंपनीज के अंदर पूरे यहाँ पर भारत देश के म्यूचुअल फंड का पैसा एक तरफ दोस्तों एंड अकेले एलआईसी का पैसा एक तरफ, इतना पैसा है एलआईसी के पास। और एलआईसी ने इस अस्सी रुपए के शेयर पर ज़बरदस्त दाव लगाया है। तो क्या हो रहा है खास और क्या है कंपनी में यहाँ पर एडवांटेज, उसको यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। और कंपनी का जो शेयर काफ़ी समय से एक लिमिटेड रेंज में या हम कह सकते हैं कि डिस्काउंट में जो चल रहा है, उसका फ़ायदा हम सभी को किस तरीके से मिलेगा वो भी यहाँ पर हम यहाँ इस वीडियो में अंडरस्टैंडिंग करेंगे। वीडियो को पूरा देखना और वीडियो अच्छा लगे तो Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब भी कर लेना। यहाँ पर हम दोस्तों अगर कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न को नोटिस करेंगे तो उसके अंदर आपको गवर्नमेंट का स्टेक देखने को मिलेगा साढ़े तीन परसेंट के ऊपर, और फिर यहाँ पर डीआईएस नज़र आएंगे और उसी के साथ यहाँ पर आपको FIIs भी नज़र आएंगे जिनके पास तेईस परसेंट का स्टेक है एंड प्रमोटर अल्सो, और पब्लिक के पास अट्ठाईस परसेंट स्टेक है। अब मैं जिस कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ दोस्तों, उसके यहाँ पर चार्ट पैटर्न को समझते हैं और कंपनी का नाम है idfc first bank. ये बैंक आप सभी जानते हो काफ़ी सुप्रीम रिटर्न कमा कर दे चुकी है और कुछ शेयर दोस्तों एक बड़े रिटर्न के बाद में थोड़ा स्लो तो हो ही जाते हैं और वैसा ही इस कंपनी में देखने को मिला। जैसे ही idfc first bank के शेयर ने सौ रुपये का एक बढ़िया लेवल अचीव किया, उसके बाद में हमें धीरे धीरे स्टॉक के अंदर करेक्शन देखने को मिला। अगर आपने नोटिस नहीं किया है तो मैं आपको बता देता हूं, ये बिल्कुल आप देखिए सौ रुपये को टच किया, फिर वहां से गिरकर ये शेयर सत्तर रुपये पर आ गया और सत्तर से फिर दोस्तों सत्तर और अस्सी के बीच में इसने बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया है। तो अभी उम्मीद बहुत ज़्यादा इसके अंदर दिखाई दे रही है क्योंकि कंपनी के अंदर दोस्तों बहुत समय के बाद में एक अच्छा यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इम्प्रूवमेंट वाला जो परफॉर्मेंस देखने को ज़रूर मिल सकता है, क्योंकि अभी धीरे धीरे जो भी एनबीएफसी है या फाइनेंस सेक्टर के कंपनीज हैं उनके अंदर और रिकवरी हमें फास्ट देखने को मिल रही है। अगर आप न्यूज़ देखेंगे दोस्तों तो पढ़ सकते हैं यहाँ पर LIC raise stake in IDFC First Bank 2.68 at, यहाँ पर आप ये जो शेयर प्राइस वगैरह आप देख सकते हो। एंड जो स्टेक के बारे में बात हो रही है तो उसके अंदर लगभग यहाँ पर 20 करोड़ के शेयर्स यहाँ पर उन्होंने खरीदे हैं, ऐसा देखने को मिल रहा है। और उसका सोर्स क्या है, प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफर के थ्रू पीपीओ जो एक सोर्स है फंड रेज करने का, जो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। एंड दोस्तों बहुत बढ़िया बात है, ये जो एडवांटेज है इस कंपनी को मिल रहे हैं। देखिए कोई भी पैसा लगाता है तो कोई उम्मीद या कोई ना कोई एक्सपेक्टेशन कंपनी से वो रख कर ही निवेश करते हैं। तो वैसे तो अभी यहाँ पर अगर हम IDFC first bank की बात करें तो इसका बिजनेस एक अच्छा है दोस्तों, क्योंकि ये कंपनी जो बैंकिंग सेक्टर में काम करती है। और वैसे तो इसके क्वार्टरली जो रिजल्ट है पिछले भी अगर आप नोटिस करेंगे तो आपको यहाँ देखने को मिलेगा कि रेवेन्यू बढ़ चुका है मार्च क्वार्टर में भी। एंड दोस्तों प्रॉफिट आल्सो, प्रॉफिट में जो है वो ग्रोथ सेम टू सेम है, ज़्यादा इंप्रूवमेंट नहीं नजर आई और इसीलिए स्टॉक यहाँ पर डिस्काउंट में या यहाँ पर करेक्शन में चल रहा है। रीज़न को समझिए, जितना कोई कंपनी क्वार्टरली पैसा कमाती है या उसके अंदर कॉन्फिडेंस देखने को मिलता है बिजनेस का, उतना ही ज़्यादा लोग पैसा निवेश करते हैं और वो स्टॉक अच्छा खासा रिटर्न कमा कर दे भी देता है। अब देखिए दोस्तों, अगर आपने देखा तो क्वार्टरली बेसिस पर कोई बड़ा बदलाव इसके नेट प्रॉफिट में नहीं आया है, बोलकर स्टॉक थोड़ा यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। तो आप IDFC first bank को स्टडी कीजिए, इसका बिजनेस काफ़ी वैल्यूएबल है। और वैसे तो इसका यहाँ पर बिजनेस हम यहाँ पर देखें तो इसके अंदर आपको बहुत से एडवांटेज नज़र आएंगे। कंपनी के पास दोस्तों एनपीए का उतना इशू नहीं है, ना यहाँ पर इसके जो बिजनेस के बारे में प्रॉफिट से रिलेटेड है। थोड़ा बहुत यहाँ पर क्वार्टरली कम ज़्यादा है प्रॉफिट कंपनी का, बट कंपनी में पोटेंशियल ज़रूर है। वैल्यूएशन काफ़ी अट्रैक्टिव है और बैंकिंग सेक्टर के स्टॉक दोस्तों लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर के लिए खास कर कर होते हैं। अगर आप यहाँ पर समय नहीं दे सकते हो तो आपका यहाँ पर इस कंपनी को सेलेक्ट करना बहुत ही थोड़ा मुश्किल है दोस्तों, क्योंकि आप लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर नहीं है। तो पैसा देखिए आपको ज़्यादा और अच्छा बनाना है तो लॉन्ग टर्म का हिसाब तो करना ही पड़ेगा और उसके अंदर ऐसे फ्लक्चुएशन भी आते हैं, ये भी थोड़ा सोचकर चलना चाहिए। देखिए साफ-साफ चीज़ें सामने हो तो हम डिसीजन ले पाते हैं, कोई बातें छुपाकर और कोई बातें आपके सामने ना हो तो उससे एक दिन दो दिन अच्छा लगता है, बट जब हम खरीद लेते हैं शेयर तब पछतावा बहुत हो जाता है। तो ये चीज़ें देखा कीजिए कि इसमें समय लग सकता है। और वैसे भी इसकी जो जर्नी है दोस्तों, आप बिल्कुल देख सकते हैं कि फ्लक्चुएशन इस स्टॉक में रहते ही है। इसलिए तो आज आप यहाँ पर देख लीजिए कि कितने समय से कहाँ पर है और किस रेंज में है। अगर इतिहास बनाना है तो इसने और कोई इतिहास बनाया नहीं और अभी भी वो एक लिमिटेड रेंज में ही चल रहा है। वैसे सिर्फ इसने पैसा कमा कर दिया है पिछले काफ़ी समय में, जो है दोस्तों यहाँ पर मई 2022 से पैंतीस रुपये का शेयर था, सीधा 100 को पहुँच गया। यहाँ पर सबसे बढ़िया पैसा निवेशक का बना। ये चीज़ें आपको ये छोटी-छोटी बातें हैं, बट पता होनी चाहिए कि कहाँ और किस तरीके से इसने ग्रोथ कर कर दिखाई।
तो ये है देखिए डिटेल्स। और अभी निवेशक ने पैसा तो इसके अंदर लगाना स्टार्ट किया और बड़े निवेशक भी काफ़ी यहाँ पर कंपनी में देखने को मिल रहे हैं। अगर आप यहाँ पर डीआईएस की जो शेयर होल्डिंग देखेंगे तो आपको आईसीआईसीआई लाइफ इंश्योरेंस और उसी के साथ बड़े निवेशक भी और नजर आएंगे और जो प्रमोटर है वो तो आईडीएफसी फाइनेंशियल होल्डिंग कंपनी ही आपको नज़र आ जाएगी। I hope दोस्तों आप आईडीएफसी फर्स्ट बैंक को समझ चुके होंगे। Thank you.